नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Seo Yukti के एक और दमदार वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप किस तरह से अपनी वेबसाइट कंटेंट्स को जो है यूएसए या फिर यूके में रैंक कर सकते हो। गाइस, ये हर किसी का सपना होता है कि उसका जो वेबसाइट हो वो जो है यूएसए यूके से ट्रैफिक ले, जहां पर जो है उसको बहुत ज़्यादा एडसेंस रेवेन्यू जनरेट होता है। अगर मैं बात करूं इंडिया के ट्रैफिक की, तो इंडिया में आपको जो है सीपीसी कम मिलता है एंड आपके अगर बहुत ज़्यादा क्लिक्स भी आ जाते हैं तब भी आपको बहुत ज़्यादा पैसा नहीं मिलता। Zero point zero eight dollar, zero point one one dollar, maximum zero point two dollar. But वहीं पर अगर आप जो है अमेरिका में टारगेट करते हैं तो आपको जो है ट्वेंटी सेंट्स या फिर मिनिमम ट्वेंटी सेंट्स या फिर इसके ऊपर नाइन्टी सेंट्स, एक डॉलर, दो डॉलर, तीन डॉलर में मिल जाता है पर क्लिक का। साइक गाइस, इससे भी महंगा होता है। मैंने खुद two point two one dollar का जो है सीपीसी कनाडा से लिया था, तो आप समझ सकते हो कि कितना ज़्यादा सीपीसी आपको जो है बाहरी फॉरेन कंट्रीज़ में मिलता है। दोस्तों, एक रीज़न और होता है कि वहाँ पर जो होता है, जो परचेजिंग पावर है वहाँ के लोगों की, वो सबसे ज़्यादा है कंपेयर टू द इंडिया के, क्योंकि वहाँ पर अगर एफिलिएट सेल्स की बात करोगे तो लोग वहाँ पर बाई करते हैं और इंडिया में जो होता है वही इतना ज़्यादा पैसा देकर के बाई नहीं कर पाते हैं, इसलिए यहाँ पर सीपीसी कम मिलता है कंपेयर टू द यूएसए या फिर यूके के। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ कुछ चेकलिस्ट पॉइंट शेयर करूंगा। अगर आप इनको फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आप अपनी वेबसाइट की कंटेंट को जो है यूएसए यूके में रैंक कर सकते हैं और आपको बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगा। देखिए, मैं वेब स्टोरेज की बात नहीं कर रहा हूँ जिसमें आप ईजिली जियो टारगेटिंग करके अपनी कंटेंट को जो है पब्लिश कर सकते हो। यहाँ पर मैं बात करूँगा आपकी वेबसाइट की कंटेंट को आपकी वेबसाइट को उस पार्टिकुलर कंट्री में रैंक करने के लिए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ूँ, अगर उसके पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए वीडियो को शुरू करता हूँ गाइस। देखिए दोस्तों, इस चेकलिस्ट में जो हमारे पास सबसे पहला नाम आता है वो है गाइस डोमेन नेम एक्सटेंशन। देखिए, डोमेन नेम एक्सटेंशन अगर आपके पास टॉप लेवल के डोमेन्स हैं जैसे डॉट कॉम, डॉट नेट या फिर डॉट ओ आर जी, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा, क्योंकि ये डोमेन नेम जो एक्सटेंशन होते हैं ये टॉप लेवल के होते हैं और इनकी जो रीच होती है पूरे वर्ल्ड वाइड, पूरे ग्लोब में होती है। इट मीन्स अगर आप इस डोमेन को लेकर के अपनी वेबसाइट को लॉन्च करते हैं तो आप इससे, इससे जो है पूरी के पूरी वर्ल्ड वाइड में अपनी वेबसाइट को ईजिली जो है पहुँचा सकते हैं। अभी हम इसके बारे में और पॉइंट्स को शेयर करेंगे। आप सिर्फ अभी डोमेन नेम एक्सटेंशंस की बात कर रहा हूँ गाइस। और इसके अलावा दोस्तों, हमारे पास डोमेन नेम में एक और इंपॉर्टेंस ये होता है कि अगर आप डोमेन नेम पार्टिकुलर किसी कंट्री का ले लें तो आपको जो है और ज़्यादा बेनिफिट होता है। जैसे अगर आपका लाइन सेट है कि मुझे अपने ट्रैफिक को यूएसए से लेना है, I am sorry UK से लेना है, मान लीजिए यूनाइटेड किंगडम से, अब वहाँ से जाकर के अगर आपको ट्रैफिक लेना है तो गाइस आपको पता होगा कि उनका टॉप लेवल डोमेन जो है डॉट यू के है। इसी तरह से अगर आप इंडिया से ट्रैफिक ले रहे हो तो आपके पास जो टॉप लेवल का डोमेन है वो डॉट इन है, यानी कि इंडिया में जो टॉप लेवल का डोमेन है वो डॉट इन है, डॉट सी ओ डॉट इन है। ये दो डोमेन नेम एक्सटेंशन आपको इंडिया में रैंक करने में मदद करते हैं। एंड अगर आप यूके में करोगे डॉट यू के ले सकते हो, अगर आप ऑस्ट्रेलिया में कर रहे हो तो डॉट ए यू ले सकते हो। तो आपको अपना लाइन सेट करना होगा कि आपकी बिजनेस को आप कहाँ रन करना चाहते हो या फिर आप अपने ब्लॉग को आप कहाँ रन करना चाहते हो, ये डिपेंड करता है कि आप उस पार्टिकुलर कंट्री का टॉप लेवल डोमेन लो, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको समझ में नहीं आ रहा, अगर आपको सिर्फ एक इन्फॉर्मेशनल कंटेंट लोगों को देना है और ग्लोबली लेके जाना है तो आप dot com, dot O R G, dot net के साथ जा सकते हो। ये तीन के तीनों टॉप लेवल डोमेन्स आपको पूरी दुनिया में फैलने में मदद करेंगे। सो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको जो है डोमेन नेम एक्सटेंशंस की जानकारी हो गई है। डोमेन नेम आप कहीं से भी बाई कर सकते हो, नेम चीप है, गो डैडी है, बिग रॉक है, ये पार्टिकुलर कंपनी जो है बहुत पॉपुलर है गाइस। इन सभी जगह से आप जो है डोमेन नेम को परचेज कर सकते हो। अब दोस्तों हमारे पास जो दूसरा पॉइंट आता है वो है गाइस गूगल सर्च कंसोल का जियो टारगेटिंग, इसकी वीडियो मैंने आपके साथ पहले भी शेयर किया हुआ है। जब मैंने सब डोमेन को बनाया था मैंने बताया था कि आप किस तरह से जियो टारगेटिंग कर सकते हो। जियो टारगेटिंग इंपॉर्टेंट होता है गाइस। बाय डिफॉल्ट अब जब आप कोई नई website को बनाते हो तो वहाँ पर यूएसए ले लेता है, ठीक है। यानी कि यूएसए में चूँकि गूगल की कंपनीज है और वहाँ पर वो सारा कुछ लॉन्च हुआ, इसलिए बाय डिफॉल्ट यूएसए लेता है। अगर आप चाहते हो कि इंडिया में आपका बिजनेस रन हो, आपने डॉट इन का डोमेन लिया है, तो वहाँ पर जाकर के आप इंडिया चेंज कर सकते हो, या फिर अगर आपको यूएसए से ट्रैफिक लेना है तो वहाँ पर जाकर ही यूएसए आप क्लिक कर सकते हो। और अगर आपने अपनी बिजनेस को पूरा सेलेक्ट कर लिया कि ऑस्ट्रेलिया या फिर यूके में लॉन्च करना है और आपने डॉट यूके या फिर डॉट ए यू का डोमेन ले लिया है, तो आप वहाँ पर जाकर के जियो टारगेटिंग में गूगल सर्च कंसोल में लीगेसी में जाकर के इंटरनेशनल टारगेटिंग में आप जो है अपने पार्टिकुलर कंट्री को जो है चेंज कर सकते हो। वहाँ पर आप ऑस्ट्रेलिया कर दो या फिर यूनाइटेड किंगडम कर दो, आपको वहीं से जो है ट्रैफिक आएगा, सर्च कंसोल आपकी मदद करेगा। मैंने आपको पहले बताया था कि गूगल एनालिटिक्स जो होता है वो यूजर एंड आपकी website के बीच का डेटा शो करता है, और जो सर्च कंसोल होता है वो क्रॉलर और आपके website के बीच का डिफरेंस, आपके बीच का जो रिलेशनशिप होता है वो शो करता है। It means search console में इंपॉर्टेंट है कि आप जो है जियो टारगेटिंग करो, आप वहां पर जाकर के पार्टिकुलर कंट्री को चेंज कर दो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपको उस कंट्री से ट्रैफिक लेने के लिए। अब दोस्तों हमारे पास जो तीसरा पॉइंट आता है वो है गाइस वेब hosting. देखिए दोस्तों वेब hosting बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका इंपॉर्टेंस मुझे शुरू में नहीं समझ में आया था। हम सभी लोग जब एक शुरू में ब्लॉगर की तरह आते हैं गाइस, सभी लोग होस्टिंगर के साथ जाते हैं, मैं भी होस्टिंगर के साथ गया था। लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आपको जो है यूएसए या फिर यूके में अपनी ट्रैफिक को लॉन्च करना है तो आप डेफिनेटली Bluehost के साथ जाइए गाइस। वैसे तो Bluehost and site ground दो बहुत ही पॉपुलर वेब hosting companies है, लेकिन अगर आप Bluehost के साथ जाओगे तो Bluehost में आपको अफोर्डेबल प्राइस में जो है ये चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अगर आपको जो है समझना है कि Bluehost एंड होस्टिंगर में थोड़ा सा डिफरेंस क्या होता है गाइस, तो मुझे लगता है कि अभी तक आप सिर्फ एक कन्फ्यूजन में थे, होस्टिंगर सस्ता होता है इसलिए उसको लेना चाहिए, या फिर Bluehost दो तीन हज़ार महंगा होता है उसको नहीं लेना चाहिए। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि Bluehost में आपको जो है जब आप बाई करते हो आपको सीडीएन मिलता है, यानी कि कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क मिलता है, ठीक है। और सीडीएन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, जो कि एज सर्वर से जो होता है आपके डेटा को किसी भी कंट्री में लोड होने में बहुत मदद करता है। मान लीजिए कोई बंदा अगर आपने इंडियन के सर्वर पर जो है लॉन्च किया अपनी website को और कोई बंदा आपका यूएस से जो है आपकी website को रीच कर रहा है, उसको ओपन करना चाहता है, तो अगर आपके पास सीडीएन नहीं है गाइस तो उनकी आपका जो कंटेंट होगा उस पार्टिकुलर कंट्री में थोड़ा सा खुलने में प्रॉब्लम होगा, क्योंकि सर्वर का वहाँ पर प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है, यानी कि डिले हो सकता है आपका कंटेंट लोड होने में। और आपको पता होगा कि अगर आपका कंटेंट लोड होने में ही डिले हो गया तो वहाँ पर जो यूजर होगा आपकी website को छोड़ देगा। वहीं पर अगर आपके पास एक सीडीएन होता है गाइस, तो सीडीएन क्या करता है, पार्टिकुलर एज सर्वर से आपके कंटेंट को ईजिली लोड होने में मदद करता है और आपका कंटेंट पूरी दुनिया में कहीं भी एनी टाइम जो है लोड हो जाता है। इसलिए सीडीएन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी website में। एंड आपको जो है होस्टिंगर के साथ नहीं जाना चाहिए अगर आप वर्ल्ड वाइड टारगेटिंग कर रहे हो, अगर आप यूएसए में टारगेटिंग कर रहे हो गाइस, तो आपको साइट ग्राउंड या फिर Bluehost के साथ जाना चाहिए, जो कि दोनों ही बहुत ज़्यादा बेस्ट हैं गाइस। और इंडिया में होस्टिंगर में आप जा सकते हो, ए टी hosting के साथ जा सकते हो, ए टू hosting भी बहुत ज़बरदस्त है और होस्टिंगर भी ज़बरदस्त है। लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि अगर आप इंडिया में अपनी website को लॉन्च करो तो आप होस्टिंगर के साथ जाओ, और अगर आपको यूएसए uk से ट्रैफिक लेना है तो मेरा रिकमेंडेशन है कि आपकी website को speedy, CDN और ज़्यादा बैंडविड्थ के साथ आपको Bluehost पर देता है और Bluehost अफोर्डेबल प्राइस पे अवेलेबल है। और दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मेरे डिस्क्रिप्शन से अगर आप जाओगे तो मेरे को थोड़ा सा अफिलिएट सेल्स का commission जनरेट होता है, तो आप Bluehost एंड Hostinger के साथ जा सकते हो। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी दे दिया है। सो गाइस, मैं थोड़ा सा आपको जो है अपनी website पे ले जा करके इनके बारे में थोड़ा सा दिखा देता हूँ। चलिए मैं आपको Seo Yukti का एक आर्टिकल दिखाता हूँ कि how to start blogging, और वहाँ पर मैं आपको जो है Hostinger एंड Bluehost के बीच में थोड़ा सा कंपैरिजन भी दिखा देता हूँ, ठीक है।
तो हम एक नए टैब में जाते हैं और यहाँ पर हम डायल करते हैं Seo Yukti को, ठीक है। Seo Yukti वैसे तो मैंने एंटरटेनमेंट पे एक डाल दिया था ताकि मेरे को थोड़ी सी रैंकिंग मिल जाए, बट ऐसा कुछ होता नहीं है गाइस। मैं इसको रिमूव कर दूंगा बहुत जल्दी क्योंकि मैं इसको पूरी तरह से जो है blogging पे जो है लॉन्च करने वाला हूँ, ठीक है। और किसी ने मुझसे पूछा था नेविगेशन क्या होता है गाइस, तो ये नेविगेशन है। देखो मैंने नेविगेशन प्रॉपर बनाए हुए हैं। अभी मैंने पूरा आर्टिकल तो नहीं पब्लिश किया हुआ है, यूट्यूब वगैरह में कुछ भी नहीं है, लेकिन आपको जो है नेविगेशन इसी तरह से बनाना होता है। मेन्यू सेक्शन में आप जाके बना सकते हो। blogging टिप्स में मंगा गए गाइस, और मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है how to start blogging. So यहाँ पर जो है आपको जो है मैंने देख लिया कि आपने जो है मैंने होस्टिंगर का सारा ऐड लगाया हुआ है, ठीक है। और ये बहुत ही ज़बरदस्त मैंने आर्टिकल लिखा था, आपको पता होगा कि इसमें जो है मैंने बहुत सारे वर्ड्स इस्तेमाल किए थे गाइस, बहुत बड़ा आर्टिकल था ये। और इसमें जो है मैंने आपको जो है क्या दिखाना था मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे मुझे होस्टिंगर के साथ जाना है गाइस, ठीक है। सो मैं होस्टिंगर का थोड़ा सा कंपेरिजन बता रहा हूँ एंड Bluehost का भी बता रहा हूँ। देखिए सबसे पहले आप होस्टिंगर को ओपन कीजिए गाइस। अगर आप इनके किसी भी प्लान के साथ जाओगे, देख लीजिए वेब hosting की जो सेल है एक सौ उनचास रुपये पर मंथ में है। अगर आप इसको गेट स्टार्टेड पे क्लिक करोगे तो आप सिर्फ एक सिंगल वेब hosting के साथ जाओगे तो एक website मिलेगी और आपको टेन थाउजेंड विजिट्स मंथली जो है। तो यहाँ पर आप जो है यहाँ पर देख सकते हैं वन सिंगल website है गाइस। और इसके बाद अगर आप इसमें देखोगे तो एक ईमेल अकाउंट मिलेगा, फ्री एसएसएल आपको हर बार मिलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखोगे फ्री डोमेन आपको नहीं मिलेगा एंड आपको जो है वर्डप्रेस नहीं मिलेगा। सो अगर आप होस्टिंगर के साथ जाओगे तो आपके लिए प्रीमियम ज़्यादा सही होगा, प्रीमियम वेब hosting, जहाँ पर फ्री एसएसएल आपको मिल जाएगा, फ्री डोमेन मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पर भी एक प्रॉब्लम है गाइस कि आपको जो है सीडीएन नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा ऑल फीचर्स में जाओगे तो आप देखोगे क्लाउडफ्लेयर सीडीएन आपको जो है नहीं दिया जाता है, ठीक है। और वहीं पर देखो अगर इनका बिजनेस वेब hosting लोगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। और ये गाइस आपको जो है थोड़ा सा महंगा पड़ेगा, ठीक है। और इनका अप टाइम देखो 99.9% है। तो इस तरह से जो है ये आपके लिए जो है थोड़ा सा महंगा हो जाता है। लेकिन वहीं पर अगर मैं Bluehost के साथ जाऊं, जो कि मैंने नीचे उसका ऐड लगाया था, मैं आपको दिखा रहा हूं Bluehost. देखो ये Bluehost का है। अगर आप Bluehost के साथ जाते हो सो यहाँ पर जो है आपको जो है देखो host your website just two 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 one six month पे, ठीक है। आपको free domain first year, free S S L one click WordPress install पे है। अगर आप इसको जो है होस्ट योर website के साथ जाते हो Bluehost के, और यहाँ पर आप जो है सिर्फ बेसिक प्लान ही लेते हो इनका, तो बेसिक प्लान में भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती हैं। इससे एक website आपको लॉन्च करने का मौका मिलेगा और यहाँ पर भी आपको जो है फ्री सीडीएन मिल रहा है, फ्री एसएसएल मिल रहा है, ठीक है। और दोस्तों ये वर्डप्रेस इंटीग्रेशन है, यानी कि इसमें बहुत सारे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। इनका सिर्फ ये बेसिक प्लान है गाइस, मैंने सिर्फ आपको बेसिक प्लान बताया हुआ है। अगर आप इनके प्लस प्लान में जाते हो तो प्लस प्लान में आपको जो है कुछ और भी ज़्यादा मिल जाएगा फीचर्स। अनलिमिटेड website का फीचर होगा, अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज का होगा गाइस, आ, मतलब आपका कंटेंट भी बहुत तेज़ी से लोड होगा, ठीक है। और आपको free domain one year free CDN है गाइस। सीडीएन देख रहे हो क्या है, powered by the Cloudflare CDN. Your website content is stored at over 200 locations globally, so it response quickly from all over the world. It means आपकी जो कंटेंट होगी आपकी website की वो बहुत ही ज़्यादा लोड होगी, बहुत ही जल्दी लोड होगी, यानी कि 200 कंट्रीज़ पे जो है आपकी कंटेंट जो है ऑलरेडी अपलोड हो जाएगी। आपको फ्री एसएसएल मिलेगा। सो गाइस इस तरह से Bluehost अगर आपको वर्ल्ड वाइड टारगेटिंग करना है, अगर आपको दुनिया में लेके जाना है अपनी website, तो Bluehost आपके लिए सबसे बेस्ट है। और सिर्फ इंडिया में लॉन्च करना है तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप होस्टिंगर के साथ जाओ, अफोर्डेबल प्राइस है और Bluehost भी आपको जो है सबसे अच्छा प्लान देता है, ठीक है। सो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आकर के मेरे इस पार्टिकुलर Seo Yukti पर इस ब्लॉग को पढ़ लेना जो मैंने ये लिखा हुआ है। इस ब्लॉग को पढ़ोगे तो आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी और इस ब्लॉग को पढ़ने के बाद आप डिसीजन ले सकते हो कि आपको Bluehost के साथ जाना है फिर होस्टिंगर के साथ।
सो दोस्तों आपने जो है कंपैरिजन देख लिया कि किस तरह से Bluehost एंड होस्टिंगर एक दूसरे से डिफरेंट है। मैंने इसके बारे में पहले से भी डिस्कस किया हुआ कि होस्टिंगर का जो है 99.9% का अप टाइम है, वहीं पर Bluehost का जो है वो 100% का अप टाइम है। It means Bluehost आपको ज़्यादा रैंक होने में मदद कर सकता है और गाइस वर्डप्रेस भी इसको रिकमेंड करता है। सो Bluehost के साथ आप जा सकते हैं अगर आपको वर्ल्ड वाइड में टारगेटिंग करना है तो। एंड लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसके जरिए आप डेफिनेटली जाइए गाइस। नाउ दोस्तों हमारे पास जो चौथा पॉइंट आता है वो और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है बैकलिंक्स, ठीक है। अगर आपकी website में बैकलिंक्स नहीं बनी हुई है तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। देखिए क्या होता है कि जब गूगल सर्च जो है था वो इंटरनेट पे आया था, उस वक्त बैकलिंक्स का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था गाइस, क्योंकि गूगल के क्रॉलर को इससे आसानी होती थी एक पार्टिकुलर website को सर्च करते हुए दूसरे की website पर रैंक होना, मतलब उस पर पहुँचना। तो गूगल का क्रॉलर क्या करता था, किसी website पे जाता था, मान लीजिए बहुत हाई अथॉरिटी की website पे चला गया, विकीपीडिया पे चला गया। अब उसका जो डोमेन अथॉरिटी है गाइस वो 99 है और वहाँ पर अगर आपका जो है एक बैकलिंक पड़ा हुआ है कि एसेट कुमार डॉट कॉम का वहाँ पर एक बैकलिंक पड़ा हुआ है, तो जब वहाँ का क्रॉलर उसको पूरा चेक करेगा, रिव्यू करेगा, तो उसको लगेगा यार कि एसेट कुमार की बैकलिंक यहाँ पर है, it means इतनी हाई अथॉरिटी website पर अगर बैकलिंक पड़ी हुई है तो ये डेफिनेटली एक हाई अथॉरिटी की website होगी। और दोस्तों वो हमारी website को बहुत ईजिली क्रॉल करेगा और उसको रैंक होने में मदद करेगा। सो बैकलिंक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बैकलिंक आपको बनाना चाहिए। और दोस्तों अगर आपको यूएसए यूके से अगर आपको बैकलिंक चाहिए, ठीक है, वहाँ पर आप किसी टॉप लेवल की website को जो है संपर्क कर सकते हैं।
अगर आपका कोई बिजनेस है, ठीक है, जिसको आप यूएसए यूके में रैंक करना चाहते हो, कोई आपने शॉप खोला हुआ है जिसको आप यूएसए यूके में करना चाहते हो, एफिलिएट कोई आप बना रहे हो, कोई वेबसाइट बना रहे हो जो कि सिर्फ कमीशन पे बेस्ड है, तो आप वहाँ की टॉप लेवल वेबसाइट से जा करके उनसे संपर्क कीजिए एंड उनसे पेड जो है आप बैकलिंक्स को बनाइए। पेड बैकलिंक्स भी आपको बहुत मदद करेगी और बहुत ज़्यादा ट्रैफिक आएगी। अगर आपने मान लीजिए थाउजेंड डॉलर भी अगर पे कर दिया बहुत हाई क्वालिटी की वेबसाइट पे, सो गाइस अगर आपको एफिलिएट कमीशन जनरेट होगा तो आप लाखों में कमाओगे, क्योंकि वो परमानेंट बैकलिंक्स हो जाती है। सो दोस्तों इस तरह से आपको जो है बैकलिंक जरूर बनाना चाहिए। अगर आप यूएसए यूके में रैंक होना चाहते हो तो वहाँ की ही टॉप लेवल वेबसाइट्स को आपको जो है सर्च करना पड़ेगा। अब दोस्तों हमारे पास जो पांचवा पॉइंट आता है वो है दोस्तों लोकल एसईओ का। देखिए लोकल एसईओ मेरे हिसाब से आप में से कुछ लोग कम समझते होंगे गाइस। अगर आपने किसी ने भी डिजिटल मार्केटिंग की ट्रेनिंग की होगी तो आपको लोकल एसईओ के बारे में नॉलेज होगा। लोकल एसईओ वो होता है गाइस, जब आप कोई स्टोर अपना खोलते हो तो गूगल आपको जो है गूगल माई बिजनेस उसका एक प्रोडक्ट है जीएमबी, जिसको जीएमबी कहा जाता है, गूगल माई बिजनेस, उस पर जो है आपको जो है अपनी वेबसाइट की डिटेल्स, डिटेल्स को भरने का मौका देता है। यानी कि वहाँ पर भी बहुत सारे डिजिटल मार्केटर्स, बहुत सारे एसईओ एनालिस्ट जो होते हैं अपना जो है बहुत ही अच्छे से एसईओ करते हैं अपनी बिजनेस को लेकर के, ताकि कभी भी जो है गूगल पे अगर कोई बंदा ये सर्च करे कि best cafe coffee near me, तो गाइस अगर किसी रेस्टोरेंट कंपनी ने या फिर किसी कैफ़े कंपनी ने अपना गूगल माई बिजनेस पे बहुत ही अच्छा ऑप्टिमाइजेशन किया हुआ है, बहुत अच्छे से कीवर्ड्स डाला हुआ है, सो गाइस उसका जो स्टोर होगा ना गूगल सीधा उसी को दिखा देगा। इट मीन्स मुझे आप ये बताओ कि अगर आपको कोई रेस्टोरेंट की ज़रूरत है, आपको खाना खाना है, तो आप अगर नियरी अगर जा, आप जा करके सर्च करो कि बेस्ट रेस्टोरेंट्स नियर मी, अब दोस्तों आप जिस भी लोकेशन पर हो गूगल को सारा डिटेल उसका पता हुआ है और किसी बंदे ने वहाँ पर अपनी रेस्टोरेंट की डिटेल्स को भरा हुआ है और जब वो आपके सामने आएगा तो आप उसी रेस्टोरेंट पर जाओगे। इट मीन्स उसको कन्वर्जन मिलेगा। और दोस्तों लोकल एसईओ फ्री टूल है, बहुत ही ज़बरदस्त टूल है, कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। आप ऑप्टिमाइजेशन कीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। आपके स्टोर पर जो है फ्री में जो है विजिटर्स जाएंगे और आपको पैसा मिलेगा, उसका कन्वर्जन बहुत अच्छा होता है। सो लोकल एसईओ आप कर सकते हैं। देखिए लोकल एसईओ सबके लिए नहीं है। अगर आपकी वेबसाइट पर इन्फॉर्मेशनल कंटेंट है तो आपको लोकल एसईओ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई ऐसा स्टोर ओपन कर रहे हो, कोई ऐसा बिजनेस ओपन कर रहे हो जो कि फिजिकली भी रन हो रहा है, तो वहाँ पर आपको जो है एक पार्टिकुलर लोकल एसईओ करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस। आपको एसईओ में बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं छठवें पॉइंट की, जो कि लास्ट पॉइंट है आपके लिए गूगल ट्रेंड्स का इस्तेमाल करना। देखिए दोस्तों मैंने जब शुरू में अपना story dot asset Kumar dot com launch किया तो मैंने यूएसए से ही ट्रैफिक लिया था, मेरा ट्रैफिक सिर्फ अमेरिका से था और मैंने सिर्फ वहाँ पर क्या किया था कि गूगल ट्रेंड्स का इस्तेमाल किया था। उनका जो आपको पता होगा कि गूगल ट्रेंड्स किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। सिंपली गाइस वहाँ पर जाकर के आप यूएसए को जो है टारगेट करोगे तो आपको सीधा दिख जाएगा कि यूएसए में इस समय क्या रैंक हो रहा है, इस समय यूएसए में क्या ट्रेंडिंग है, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। एंड फाइनली आपका जो वेबसाइट होगा वो यूएसए में रैंक होगा, क्योंकि आपने जो कीवर्ड्स डाला हुआ है वो यूएसए में रिलेटेड है। सो गाइस इस तरह से आप जो है यूएसए और यूके से जो है ट्रैफिक ले सकते हैं। ये जो मैंने पॉइंट्स आपके साथ शेयर किए हुए गाइस, ये वेब स्टोरी के कंटेंट्स के लिए नहीं है। वेब स्टोरी में ईजिली आप जियो टारगेटिंग कर सकते हो, बहुत ही आसान है गाइस। वहाँ पर आपको कंटेंट को यूएसए यूके में रैंक कराना, लेकिन अगर आप वेबसाइट की कंटेंट की बात करोगे तो कई बार आप ट्राई करते हो बट वहाँ पर रैंक नहीं होता, क्योंकि कंपटीशन ज़्यादा होता है गाइस। मैंने इसके पहले भी आपके साथ डिस्कस किया हुआ है कि अमेरिका में, यूएसए में यहाँ पर लोग जो है अभी बत्तीस मिलियन से भी ज़्यादा लोग ब्लॉगिंग कर रहे हैं। और आपको पता होगा कि अमेरिका के जब वो अपना कंटेंट पब्लिश करेंगे तो वहाँ पर उनको रैंक होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि वो लंबे समय से काम भी कर रहे हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं कि आप रैंक नहीं हो सकते हैं, बहुत सारा रैंकिंग फैक्टर्स है जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया। अगर आप इन तरीकों से जो है अपना काम करते हो website पे तो आपको कम समय में इन टॉप लेवल कंट्रीज में रैंकिंग मिल जाएगी। और अगर आपका सौ आर्टिकल्स में दस बीस आर्टिकल भी रैंक हो गया गाइस तो आपको अनलिमिटेड पैसा मिल जाएगा। ऐसा बात नहीं, बहुत सारा पैसा आपका बन जाएगा, ठीक है। सो इन पॉइंट्स को दोस्तों ध्यान दीजिएगा अगर आप website को यूएसए uk में रैंक करना चाहते हो, और डेफिनेटली आपको जो है बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। सो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको पसंद आई। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना इस वीडियो को। मेरे साथ इंस्टाग्राम पे जाकर के Seo Yukti से जुड़ जाइए। यहाँ पर कमेंट सेक्शन में मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई नहीं देता हूँ, लेकिन जब आप इंस्टाग्राम पे मुझसे बातें करते हो तो वहाँ पर मैं ज़्यादा लंबे समय तक बात करता हूँ एंड कई बार कई लोगों से मैं कॉल भी करता हूँ, तो वहाँ पर ज़्यादा आसान होता है। तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर Seo Yukti से फॉलो कीजिए guys. Thank you once again for watching the video guys, thank you.